सुप्रभातम। आपका स्वागत, अभिनंदन बेटा। पिछली कक्षाओं में अपन ने, पिछले जो कालांश थे, उसमें अपन ने दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि और यन संधि, इन चार संधियों का विस्तृत विवेचन किया था। एक बार पुनः इसका संक्षिप्त परिचय प्राप्त कर लेते हैं। दीर्घ संधि में अपन ने पढ़ा था कि यदि ह्रस्व स्वर या दीर्घ स्वर के बाद उसी का समान कोई ह्रस्व या दीर्घ स्वर आता है तो दोनों के स्थान पर एक दीर्घ स्वर हो जाता है। जैसे अ या आ के बाद अ या आता है तो अपन ने आ बनाया था। ई और ई के बाद ई या ई आती है तो दीर्घ स्वर बनाया था। उ या उ के बाद उ या उ आता है तो दीर्घ स्वर बनाया था। री के बाद यदि री आता है तो अपन ने दीर्घ री भी बनाई थी। ये तो अपन ने पढ़ा था दीर्घ संधि, जिसमें राम प्लस अवतार, रामा अवतार, विद्या प्लस अर्थी, विद्यार्थी इत्यादि अनेक सारे उदाहरण अपन ने देखे। दूसरा पढ़ा था अपन ने गुण संधि, जिसमें था अ या आ, उसके बाद में यदि ई या ई इन दोनों में से कोई भी आ जाए तो इन दोनों के स्थान पर एक स्वर ए बन जाता है, जिसकी एक मात्रा होती है। अ या आ के बाद यदि उ या उ आता है तो ओ बन जाता है, जिसकी मात्रा एक डंडी पास में और एक ऊपर। और अ या आ के बाद री आता है तो अर बन जाता है, जिसको अपन ने पढ़ा था यदि र आधा हो और उसके आगे यदि वर्ण है तो वह र अगले वर्ण के ऊपर चढ़ेगा, और यदि वर्ण आधा है, ठीक है, और उसके बाद र पूरा है तो यह र इस क के नीचे आएगा, यानी ये क्र बनेगा। ये अपन ने पढ़ा था, ठीक है। फिर देखते हैं वृद्धि संधि। वृद्धि में पढ़ा था अ या आ के बाद में ए या आई आता है तो ऐ बन जाता है। किसके स्थान पर? दोनों के स्थान पर, दोनों के स्थान पर ऐ बन जाता है, ठीक है। अ या आ के बाद ओ या औ आता है तो दोनों के स्थान पर औ बन जाता है। ये अपन ने पढ़ा। तव प्लस औषधि, तव औषधि, ठीक है ना। अपन ने पढ़ा देव प्लस एश, एश देवेश, ठीक है। ऐसे कुछ उदाहरण अपन ने पढ़े थे। यूं कहीं आते यण संधि। अभी तक हमने ये ऊपर वाली जो तीन संधियां पढ़ी उसमें ये था कि दोनों ही बदल जाते, पहला पद और दूसरा पद दोनों के स्थान पर एक ही स्वर लगता था। लेकिन अब हम जो पढ़ रहे हैं उसमें केवल प्रथम पद का अंतिम उच्चारित वर्ण ही स्वर ही बदलेगा, ठीक है ना। जैसे ई ई, उसके बाद यदि पहले में अंतिम उच्चारित वर्ण ई या बड़ी है और उसके बाद ई और ई को छोड़ करके कोई भी स्वर है, चाहे उ हो, चाहे री री हो, चाहे ए आई हो, चाहे ओ औ हो, कोई भी स्वर है तो केवल ई ई के स्थान पर यह बनता है। ये ऐसा ऐसा उ, उसके बाद अन्य स्वर आता है तो उ, उ की जगह ये बनेगा, ये अन्य स्वर है वो परिवर्तित नहीं होगा, वह यूँ का यूँ रहेगा। ठीक है, री के बाद री आता है और उसके बाद अन्य स्वर है, री और री के बाद में तो र बनेगा, कैसा? हलंत। ठीक है, जैसे, ठीक है ना, फिर आते हैं अयादि, अगली संधि है पांचवी अयादि संधि। इसका पाणिनि सूत्र है एचो अयवा यावह, अर्थात ए या आई, ओ औ, इनके बाद में इनसे भिन्न कोई स्वर आवे, इनके अलावा कोई स्वर आना चाहिए। तो ए के स्थान पर अय, आई के स्थान पर आय, ओ के स्थान पर औ और औ के स्थान पर आव बन जाता है। ठीक है, देखते हैं कैसे बनता है उदाहरण के द्वारा। जैसे उदाहरण आया प्रति प्लस एकम, प्रति का अंतिम उच्चारित वर्ण क्या है? ई। उस ई को इस त में से हमने बाहर निकाल दिया। इधर प्रथम उच्चारित स्वर कौन सा है? ए। ए को बाहर निकाल दिया, पीछे बच गया कम। ठीक है, हमारी परिभाषा कह रही है ई के बाद में यदि उससे भिन्न कोई स्वर आता है तो ई के स्थान पर क्या बनता है? य, वो भी कैसा? हलंत, आधा। ठीक है, अब देखते हैं इस प्र, इस त्र, त और य के बीच में कोई स्वर नहीं है, इसलिए त आधा रहेगा, इसलिए प्र त आधा। य में ए जुड़ गया, ए की मात्रा होती है ये, तो य ये के ऊपर लग गया और कम प्रति एकम। ठीक है, कोई विशेष नहीं है, बहुत सरल है। ठीक है, यूँ का यूँ नई, नई में से न में से ऐ को अपन बाहर निकाल देते हैं। ठीक है, न न में से ऐ को बाहर निकाल दिया, यहाँ से अ को बाहर निकाल दिया, ये कहा ऐ के स्थान पर आय, परिभाषा कह रही है ए के स्थान पर य, अ और इसके स्थान पर ये बनता है। ठीक है, तो यहाँ बनेगा आय, आय बनेगा तब क्या होगा? सीधा इसमें जुड़ जाएगा। ठीक है, आ ना, ठीक है, य, य में अ जुड़ गया, य और कह, ना ये कह। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, ई के बाद, ठीक है, यूँ का यूँ ये तो आ जाएगी, ये कौन सी संधि है इसमें? ये तो आ जाएगी यण संधि में। ठीक है, ये आ गया आई, आई के बाद आय है तो नायक, जैसे ने प्लस अति। ठीक है, ये है न में से ए को बाहर ले लिया, अ को बाहर लिया, ती। ठीक है, ए की जगह पर अय, अ न में जुड़ा न पूरा, य में अ जुड़ा य पूरा और ती नयति रहेगा। ठीक है, ठीक है, यूँ का यूँ पो प्लस अना, पो का प अलग, इसमें से ओ को अलग ले लिया, अ अलग ले लिया, नम यूँ का यूँ। ठीक है, अब ओ की जगह क्या बनता है? अव, ठीक है, ये अ इसमें जुड़ गया, प पूरा बन गया, व में अ जुड़ा, व भी पूरा, और न बंद करके और ये म यूं का यूं पवनम। ठीक है, भव प्लस उक भावुक, उ की मात्रा लग गई, ये भी भावुक। और भी उदाहरण देखते हैं। ठीक है, ने प्लस अनम, इधर का ए और अ जुड़ करके बना अव, ए और अ जुड़ के बना अय, अय बना। ठीक है, यह पूरा हो गया, अ है, अ इसमें जुड़ गया, जब नयनम बन गया। शे प्लस अनम, वो का वो है, ए के बाद अ आया है, ठीक है, तो अय बन गया, तो इसलिए शयनम। जे प्लस ती जयति, कैसे? ज हलंत, ए को बाहर ले लिया, इधर से अ को बाहर लिया, यहाँ ती। ठीक है बेटा, ये जो ए है, ए की जगह बनता है अव, ठीक है, अय, सॉरी, ए की जगह बनता है अय। ठीक है, अ तो ज में जुड़ गया तब ज तो पूरा हो गया, य में जब अ जुड़ा य भी पूरा हो गया, और ती यूं का यूं जयति। ठीक है, यूं का यूं नए ने प्लस ती नयति, ऐ होता है तब आय बनता है, ऐ होता है तब ऐ होने पर आय बनता है। ठीक, इसी आय आ जुड़ गया ग में गा, य में अ जुड़ गया य, और कह गाय कह, नई प्लस अख नायक नायक, पो प्लस अन पवन, भो प्लस अनम भवनम, लो प्लस अनम लवणम, पौ प्लस अक पावक, नौ प्लस इक नाविक, भौ प्लस उक भावुक, ठीक है, रौ प्लस अन रावण। ठीक है, ये न का हण हणत्व सिद्धांत के कारण होता है, आगे पढ़ेंगे। ठीक है, हणत्व सिद्धांत होता है जिसके कारण से न का हण बन जाता है। हरे प्लस ए हरे ये बन गया। ठीक है, गई प्लस इका, ठीक, गई है आय बनेगा, आय इसमें जुड़ गया य, य में ई जुड़ गई, गई गाई हो गया, और का यूं का यूं गाई का, ग्लायति शायक, असो प्लस अयम असावयम, तो प्लस ऊचतुः ताऊचतुः, द्वौ प्लस अपि द्वावपि, गौ प्लस औ गावौ, री त्रेह त्रय प्लस अते त्रायते, श्रो प्लस अनम श्रवणम। ठीक है, अगली संधि है पूर्व रूप संधि। ठीक है, इसका सूत्र है एंग पदांत दति। क्या सूत्र है? एंग पदांत दति। किसी भी पद के अंत में, जो पहला पद है उसके अंत में ए या औ हो और उसके बाद में यदि अ हो तो इस अ की जगह पर अवग्रह हो जाता है, यानी कि आधा अ जिसको कि एस के रूप में लिखा जाता है, यह हो जाता है। कैसे? जैसे लोके प्लस अस्मिन, यहाँ क्या है? लोक, इसमें से ए को बाहर निकाल दिया, ठीक है, ए है, ए के बाद में अ है, ठीक है, यहाँ अ है, ठीक है, बाकी यूं का यूं है। जब ऐसा होता है तो ए का यूं क्यों रहेगा, इस अ का अवग्रह बन जाएगा, तो क्या हो जाएगा? लोकेश मिन, लोकेश मिन बन जाएगा, ठीक है, लोकेश मिन। को प्लस अपि, को अपि, हरे प्लस अव, हरे व, को प्लस अयम, कोयम, ये एस वाला बन गया अवग्रह। सो प्लस अपि, सोपी, ठीक है। ये ऐसे उदाहरण हैं जो विसर्ग संधि में भी आते हैं, वहां पर पढ़ेंगे तब आएगा सह प्लस अपि, ठीक है, वहां अलग नियम है, वहां आएगा तो अपन इसको वहां पर भी पढ़ेंगे, ठीक है। ते प्लस अपि, ते अपि, जले प्लस अस्मिन, ए है, ए के बाद अ है, इसलिए जलेस्मिन हो गया। वृक्षे प्लस अपि, वृक्षे अपि, साधो प्लस अत्र, साधोत्र, नृपो प्लस अवदत, नृपो अवदत, बालको प्लस अस्ति, बालको अस्ति, विप्रो प्लस हम, विप्रो हम। अंतिम स्वर संधि है पर रूप संधि, जिसको प्रगृह्य संधि भी कहते हैं और जिसे प्रकृति भाव भी कहते हैं। ये एक ऐसी संधि है जहाँ संधि होते हुए भी स्वर संधि नहीं होती, जहाँ संधि योग्य होने पर भी स्वर संधि नहीं होती, उसे प्रगृह्य संधि कहते हैं, उसे प्रकृति भाव संधि कहते हैं, ठीक है। ये कब होगा? जब द्विवचन के ई हो, यानी कि कवि के रूप चल रहे हैं तो वे द्विवचन में कवि बनता है। यदि यह ई है, ठीक है, तो और उसके बाद में भी यदि द्विवचन है शब्द, तो ये दोनों ई होते हुए भी मिलेंगे नहीं और ये केवल कवि मऊ ही बनेगा, ठीक है। कवि मऊ इमऊ, ये यूं का यूं ही रहेगा। क्या रहेगा? कवि और इमऊ यूं का यूं ही रहेगा, इसमें कोई भी परिवर्तन नहीं होगा, केवल प्लस हटेगा, इसके अतिरिक्त कोई परिवर्तन नहीं, केवल कवि इमऊ। गिरी प्लस ए तो गिरी ए तो बनेगा, और एक प्लुत स्वर के साथ अगले स्वर की कभी भी संधि नहीं होती है, ठीक है। आज इतना ही लेंगे, स्वर संधि पूर्ण हो गई। अब व्यंजन संधि है, व्यंजन संधि कुछ समय बाद लेंगे। अब अपन अगली अगली क्लास, अगले कालांश में अपन पुस्तक शैमुसी भाग दो, उसका प्रथम है मंगलाचरणम, वह अपन पढ़ेंगे। धन्यवाद।